हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका nikunj boutique में। आज बनाएंगे ब्लाउज़ की बैक नेक। उसके लिए मैंने लिया है ये पेस्टिंग पेपर है और इस तरह इसकी लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ। आठ इंच रहेगा ये चौड़ाई में और नेक रहेगी इस तरह दस इंच लूँगी तो ग्यारह इंच का मैंने ये पेपर लिया है पेस्टिंग। और जो नेक की चौड़ाई रहेगी वो तीन इंच, लेंथ रखेंगे दस इंच। इस तरह दस इंच पे मार्क करके नीचे से भी तीन इंच का हम इस तरह निशान लगाएंगे और एकदम स्ट्रेट निशान लगा लेते हैं और इसको यहाँ से मिला के और हल्की सी वी शेप देंगे कुछ इस तरीके से। और इसके बाद हमने एक इंच एक्स्ट्रा इस तरह से निशान लगाना है एक इंच दूरी पे और फिर इसको हमने कट कर लेना है। पिन लगा देती हूँ ताकि ये दोनों तरफ से एक जैसा कटिंग हो। एक्स्ट्रा जो है ये हमारा पेस्टिंग पेपर वो निकल जाएगा। शेप कुछ इस तरह रहेगी। मैंने इसको पेपर पे पेस्ट कर लिया है। एक्स्ट्रा कपड़े को हटा देंगे, आधा इंच रखेंगे सिर्फ। और इसके बाद जो है हम ये potali botton इस्तेमाल करेंगे। इसका लिंक मैं बनाने का आई बटन में दे दूँगी। और ये बहुत ही टाइट और लूज़ नहीं होने चाहिए, मीडियम हमारे होने बने होने चाहिए potali botton. तो चलिए अब इसको जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद हमने इसके ऊपर स्टिच करने के बाद इसको उल्टी तरफ रखना है, पलट के गले को। देखिए इस तरीके से रखेंगे और जहाँ जहाँ तक हमारी पेपर पेस्टिंग पे गला कटिंग हो रखा है वहाँ वहाँ पे आप इस तरह निशान लगा लें, या आप चाहें तो एक सिलाई भी रख सकते हैं सीधी तरफ रख के। मेरा लाइनिंग का कपड़ा है तो इसमें से अच्छे से दिखाई दे रहा है तो मैं इस तरह चौक से निशान लगा रही हूँ। आप सीधी तरफ रख के निशान लगा सकते हैं या उसकी सीधी तरफ रख के मशीन चला सकते हैं जो दोनों तरफ दिखाई देगी। अब इसमें हमने सेंटर का निशान लगाना है। साथ में हम अब potali botton जो है पहले इस्तेमाल करेंगे, तो उसके लिए हम पहले इसमें सेंटर का मार्क लगा लेते हैं। इसको फोल्ड करेंगे और ऊपर से एक कट लगा देंगे और नीचे पे हम चौक से निशान लगा देंगे। सेंटर चेक करके और इस तरह मार्क कर देंगे और यहाँ पे हम एक छोटा सा कट लगा देंगे ताकि हमें सेंटर का पता रहे। यहाँ पे कट लगाया, अब इसको सीधा रखेंगे। ये देखिए यहाँ से हम बीच से हम स्टार्ट करेंगे सेंटर से potali botton लगाना। अगर हमारा राउंड शेप रहता तो ज़रूरत नहीं थी, हम बना रहे हैं वी शेप, तो सबसे पहले हम रखेंगे ये सेंटर में। और साथ में हमने प्रेशर फुट को चेंज कर लिया है। मैं सिंगल प्रेशर फुट इस्तेमाल कर रही हूँ, आप डबल वाले से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही स्पंजी टाइप की होनी चाहिए। इसमें आप थर्माकोल की बोल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने ये कपड़ा अंदर डाल के और फिर बनाए हैं potali botton, तो ये थोड़ी सी सख्त टाइप की हैं, बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होनी चाहिए, टाइट नहीं होनी चाहिए। इस तरह से potali botton को हमने रखा है। बाहर की तरफ बटन की शेप आनी चाहिए, एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो अंदर की तरफ चला जाए। और गैप जो है करीब आधा आधा इंच का हमने रखना है, बहुत नज़दीक नहीं रखने हैं तो डिज़ाइन जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा, बिल्कुल पास पास में रखेंगे तो। तो इस तरह से हम देखिए थोड़ा नज़दीक से दिखा देती हूँ। ये थोड़ा सा फंसते हैं बनाने के टाइम में, तो हल्का हल्का हाथ से खींच के और उसको प्रेस करके हमने इसको आगे की तरफ करना है, क्योंकि प्रेशर फुट में भी जगह है, गैप है, इसकी वजह से वहाँ पे कपड़ा जो है फंसता है। तो इसलिए धीरे धीरे इसको निकालते हुए हमने बनाना है। सभी हमने potali botton को इसी तरीके से लगा लेना है। सारे potali botton को इसी तरह से बराबर गैप में हमने रख लेना है। इसी तरीके से एक तरफ हमारा कंप्लीट हो गया है, दूसरी तरफ भी इसी तरीके से लगा लेंगे। ये देखिए दोनों तरफ लग चुका है। अब हमने इसको पेस्ट करना है, स्टिच करना है ब्लाउज़ के बैक नेक के साथ। ये हमारा बैक पार्ट है ब्लाउज़ का, इसमें मैंने सेंटर का निशान लगा लिया है आयरन करके। आप चाहें तो चौक से निशान लगा लें और गले को इस तरीके से रखेंगे। बिल्कुल सेंटर से सेंटर मिलाएंगे और नीचे से भी हम इस तरह से सेंटर से सेंटर मिला के आप पिन पिन अप कर लें या कच्चा जो है वो सिलाई कर लें कच्ची। तो मैं इस तरह से पिन लगा रही हूँ। अब हमने बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगानी है। सिंगल प्रेशर फुट है और बटन जो है बाहर की तरफ रहेंगे और बिल्कुल एकदम साथ साथ में सिलाई पे लगाने हैं। जो सिलाई हमने लगाई है बिल्कुल एग्जैक्ट उसके ऊपर आना चाहिए। अगर हम अंदर की तरफ सिलाई करेंगे तो जो सिलाई है वो हमारी दिखाई देगी और potali botton जो बटन का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो भी दिखाई देगा। तो इसलिए बिल्कुल एग्जैक्ट उसी के ऊपर हमने सिलाई लगानी है जो पहले लगी हुई है। इसी तरह से सेंटर में आते हुए इसको धीरे धीरे हाफ कंप्लीट कर लेंगे। नीडल को अंदर रखना है क्योंकि हमने बिल्कुल वी शेप है वो बिल्कुल अच्छे से आनी चाहिए। अब दूसरी तरफ भी हमने इसी तरीके से स्टिच कर लेना है।
देखिए, ये अब हमारा स्टिच जो है लग के कंप्लीट हो गया है। ये कुछ इस तरह से रहेगा। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है अंदर उसको कट करेंगे
Switch it off and wait for 10 seconds.
इसी तरीके से। अब हमने सेंटर में और साइडों में जो है छोटे छोटे कट लगा लेने हैं ताकि गला है जो अच्छे से पलट जाए।
It is red now.
ये देखिए, ये बन के हमारे बाहर निकल के बिल्कुल अच्छे दिखाई दे रहे हैं। अब हमने इसको पलट के बिल्कुल किनारे किनारे से एक सिलाई लगानी है ताकि ये फिक्स हो जाए अपनी जगह पे। दोनों तरफ इसी तरीके से हमने सिलाई को कंप्लीट करना है। आप चाहें तो पहले आयरन कर लें, इसको सेट कर लें, या पहले आप सिलाई लगा के फिर आयरन करें ताकि ये बहुत ही अच्छे से जच जाए। फैब्रिक को एक्स्ट्रा को बाहर की तरफ करके और स्टिच जो है इस तरह लगा देंगे। गला हमारा बन के तैयार है। बैक नेक हमने इस पे बाजू पे भी लगाया है, आप चाहें तो बाजू पे भी लगा सकते हैं और आगे भी लगा सकते हैं। तो गला हमारा बन के रेडी है। सो फ्रेंड्स, आपको डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखिए, बाजू पे भी मैंने लगाया है। और हो सके तो आप अपने फैमिली या फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।